वेलकम to Marvel Future Fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा छाले की वजह से मैं सही से बोल नहीं पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी वीडियो बना के बता दूंगा। तो जैसे कि यहाँ पर एक कमेंट कमेंट आया हुआ है कि थॉर की यूनिफॉर्म लूँ या मैटी थॉर की कौन सी लूँ। तो देखो दोनों ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट क्रिस्टल कम होंगे तो उस कंडीशन में फिर थॉर की यूनिफॉर्म लेना ज़्यादा बेटर रहेगा। जेन फोस्टर का उतना कुछ टीयर थ्री है, टीयर फोर तो है नहीं कि एडवांटेजेस मिलेगा, फीमेल कैरेक्टर है, टीयर थ्री है, बस वो समझ के ले सकते हो। आ, जैसे कि अभी आगे है M S N free fire करके एक बंदे का कमेंट है, please take me one video about a minimum top twenty P V P P V E character uniform list full game best. देखता हूँ मैं बेस्ट मस्ट बाय यूनिफॉर्म पे वीडियो बना दूंगा, उसके अंदर बता दूंगा समझा के। और कैरेक्टर बिल्ड वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखो। आ, मैंने उन्हीं कैरेक्टर के बिल्ड वीडियो बनाए जो एक तो बेस्ट थे या माने जा रहे थे बहुत बेस्ट होंगे, उन्हीं के बनाए। और चाहो तो देख सकते हो, गाइड के लिए तुमको मिल जाएगा क्या देना है क्या नहीं देना है, कैसे लगाना है, कैसे सेटअप करना है, तो वो तुमको मिल जाएगा बेसिक गाइड। तो उसके अंदर गाइड के लिए तुम वीडियो देख सकते हो। उसके बाद मैं आगे बात कर रहा था, स्टोरी मोड 5.1 वाला ग्लिच है, मेरा डैमेज मेरे को ही लग रहा है भाई, आप भी खेल के देख लो, ठीक है। चलते हैं। ओके, तो हम लोग जाएंगे स्टोरी मोड में 5.1 का अल्टीमेट मोड। तो देखते हैं 5.1 में क्या दिक्कत है। तो हम लोग जाएंगे 5.1 में। चलो ये रहा, इसमें लिखा हुआ है energy sphere can that instantly freezing everything that touches it. Okay, मतलब इसमें लिखा हुआ है कि एनर्जी स्पेयर, एक एनर्जी स्पेयर आएगा जिसके अंदर में सब कुछ फ्रीज हो जाएगा। कैरेक्टर जो है, हमारे जो कैरेक्टर है, एग्जांपल के लिए स्पाइडरमैन स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, थानोस है, वोल्वरिन है, ये कैरेक्टर वहाँ पर उस उस चीज़ को अगर स्पेयर को टच कर दे तो वो जम जाएंगे कुछ सेकंड्स के लिए, बर्फ़ बन जाएंगे। उसके बाद में reflect damage enemy receive hero decrease damage receive, यहाँ पर मैं लिखा हुआ है, साफ तौर पे लिखा हुआ है reflect damage enemy receive from heroes. यहाँ पर मैं जो डैमेज रिसीव करेगा हीरो टाइप के कैरेक्टर से, उसका जो डैमेज है वो रिफ्लेक्ट कर देगा। यानी जो तुम बोल रहे थे कि तुम्हारा कैरेक्टर वापस तुमको लग रहा है, वो इसी वजह से है। इसलिए इसलिए मैंने बोला था कि जब भी कोई भी स्टेजेस तुमको खेलना है तो गाइड वीडियो देख के जाओ। और उसमें मैंने बताया था कि स्टोरी मोड में हर किसी का स्टेजेस में वहाँ पर मैं अलग अलग टाइप के कैटेगरी के कैरेक्टर रिकमेंड किया था मैंने। मैंने स्टार्टिंग में जब मैंने खेला था तब मैंने हल्क रिकमेंड किया था और थानोस रिकमेंड किया था, क्योंकि वो विलन टाइप के थे। और अभी रिकमेंड करने के लिए लोकी है विलन कैटेगरी में, और विलन कैटेगरी में दो चार और कैरेक्टर है जिनके पास में high healing power plus damage है। तो लोकी कैरेक्टर जो है विलन कैटेगरी का है, अच्छा है, उसको लेके जा सकते हो स्टोरी मोड में क्लियर करने के लिए। वो विलन टाइप का होने की वजह से एडवांटेजेस ज़्यादा आएगा, प्लस उसके पास में डैमेज है, काफ़ी अच्छा डैमेज है, तो वो डैमेज कर देगा। प्लस तुमको अगर कोई स्टेजेस में अगर समझो कोई नहीं क्लियर नहीं हो रहा है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, वहाँ पर मैं कौन कौन से बोनस या कौन कौन से रूल्स है, उस रूल्स को ज़रूर पढ़ो क्लियर करने से पहले, ताकि तुमको क्लियर करने में कोई दिक्कत ना हो। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ था हीरोज़ डैमेज रिफ्लेक्ट, ठीक है, डिक्रेस डैमेज रिसीव। तो यहाँ पर मैं जो हीरो टाइप के कैरेक्टर्स है, जैसे स्पाइडरमैन हो गया, वोल्वरिन हो गया, ये हीरो टाइप के कैरेक्टर है। तो ये हीरो टाइप के जो अटैक्स होंगे, जितने भी डैमेज करूँगा मैं स्टेजेस में यूज़ करूँगा, वो सबका सब वापस आके हीरो को ही लगेगा, यानी एक ही जैसे ही शुरू करोगे वैसे ही ख़त्म। तो विलन टाइप के कैरेक्टर इस्तेमाल करो, जैसे थानोस या लोकी। तो यहाँ पर मैं, मैं इस्तेमाल करूँगा लोकी। थॉर को मैं एग्जाम्पल के लेके जा रहा हूँ, थॉर हीरो टाइप का कैरेक्टर है और हेला जो है विलन है। तो यहाँ पर तुमको समझाने के लिए मेरे को बहुत आसान पड़ेगा, ये रिसेंटली अभी आया हुआ कैरेक्टर है तो इसको समझाना बहुत ज़्यादा आसान है मेरे लिए। थोड़ा सा इन्वर्टर साफ कर लेता हूँ, थोड़ा सा दो मिनट, ज़्यादा नहीं। ये देखो, ये स्टेजेस में मैं थॉर ही इस्तेमाल करूँगा, ठीक है। थॉर जो है हीरो टाइप का कैरेक्टर है, तो हीरो टाइप का डैमेज जो है वापस आ जाएगा। ये हेला जो है विलन है, तो इसका डैमेज वापस नहीं आएगा, ये मरेगी नहीं, मैं दिखाता हूँ। ये देखो, ये जो ये सर्कल आ रहा है, इसको अगर गलती से टच किया मैंने तो कैरेक्टर फ्रीज हो जाएगा। तो जो रेड कलर का सर्कल आया था ब्लू कलर का, उस पर टच नहीं करना है, ठीक है, उससे थोड़ा बच के। अभी देखो ये हेला विलन कैरेक्टर है तो ये मार रही है, ठीक है। ये देखो ये एनिमीज को मारा है इसने, देखा यहाँ पर एनिमी मर रहा है। अब मैं यहाँ पर लूँगा थॉर, अरे चायच्या गावात, ये देखो ये जम गई, देखो कुछ सेकंड्स के लिए जम गई थी ये। तो ऐसे ही कुछ यहाँ पर एनिमीज में रखा हुआ है। देखो यहाँ पर थॉर यूज़ करूँगा मर जाएगा, ये देखो मर गया, ठीक है। उसकी डैमेज एचपी कम हो गई थी, हेल्थ पावर कम हो गया था। तो यही रीज़न है यहाँ पर मैं विलन यूज़ करना है। मैक्सिमम जो स्टोरी मोड है उसमें विलन ही इस्तेमाल करना, हीरो कम ही इस्तेमाल करना, और देख लेना चैलेंजेस कौन से है, रिक्वायरमेंट कौन सी है वहाँ पर मैं, और कौन कौन से बोनसेस स्टेजेस स्टार्ट करने के पहले लेफ्ट साइड के ऊपर के कॉर्नर में प्रेस करके चेक कर लेना। और अगर समझ में नहीं आता है तो मुझे पूछ लेना या मेरी वीडियो सर्च मार लेना, how to play story mode sector stage board, उसका नंबर वो डाल देना, यूट्यूब पर सर्च मार लेना। उसके बाद में मेरी वीडियो तुमको दिख जाएगी। फिर वो कैसे क्लियर किया था मैंने, कौन से कैरेक्टर से क्लियर किया था, कौन से टाइप के कैरेक्टर यूज़ किया था, वैसा तुम आइडिया लेके उस स्टेजेस को वापस से रिप्ले कर सकते हो। जैसे एग्जांपल मैंने अगर हल्क या थानोस लिया तो तुम समझ जाना कि वहाँ पर मैंने विलन टाइप के कैरेक्टर यूज़ किया और जिस वजह से वो स्टेजेस जल्दी क्लियर हुआ।
अगर मैंने कोई जेंग्रे नाम का जैसे कैरेक्टर यूज़ किया है तो समझ जाना कि कुछ माइंड डैमेज या बड़े लेवल का कैरेक्टर यूज़ किया है जिसकी वजह से डैमेज काफ़ी अच्छा जा रहा है, तो वैसे वाले कैरेक्टर यूज़ करने हैं। अब जैसे यहाँ पर लोकी यूज़ कर रहा हूँ मैं तो काफ़ी अच्छे तरीके से स्टेजेस क्लियर हो रहा है और लोकी मर भी नहीं रहा और लोकी का जो डैमेज है वो भी कम नहीं हो रहा। देख लो यहाँ पर मैं लोकी के जो हेल्थ बार है लेफ्ट साइड में वो काफ़ी फुल है, थोड़ी सी भी कम नहीं हो रही है और लगातार लोकी अपने आप को हीलिंग कर रहा है क्योंकि इसके स्किल में हीलिंग है। तो ये मैंने कैरेक्टर रिकमेंड किया था न्यू प्लेयर्स को कि हीलिंग वाले कैरेक्टर हमेशा लेके रखना, चाहे वो पी वी ई के हो या पी वी पी के हो, लेके रखना चाहिए। कभी ना कभी कंडीशन में किसी न किसी कंडीशन में काम आ ही जाते हैं। तो इस तरीके से स्टोरी मोड अगर खेलते हो या डिस्पैच मिशन भी खेलते हो तो वहाँ पर मैं देख के तुम लोग लेकर आना, ठीक है। डिस्पैच मिशन का तो उतना आसान है, लोकी वगैरह लेके जाओ, आयरन मैन लेके जाओ, क्लियर कर देगा। आयरन मैन तो मेटा है डिस्पैच मिशन के लिए। अभी थॉर आया है, सिनिकल का वीडियो देखा मैंने, सेक्टर ट्वेल्व का टू क्लियर करके दिखा दिया थॉर ने, बट उसके टाइम बहुत ज़्यादा लिया वहाँ पर, मैं टाइम बहुत ज़्यादा लिया उसने सेक्टर टू क्लियर करने के लिए थॉर ने टाइम बहुत ज़्यादा लिया। यहाँ पर मैं उसने वेलकर यूज़ किया था और साइड में आ, साथ में वाइट फॉक्स यूज़ किया था थॉर के साथ में। तो वहाँ पर मैं उसके पास में यूनिफॉर्म था सिनिकल के पास में और पच्चीस परसेंट पियर्स, तो उसके वजह से उसके पास में एडवांटेजेस ज़्यादा है, ये बात मैं भी मानता हूँ। बट स्टेजेस क्लियर करने के लिए उसने जो टाइम लिया दो मिनट फोर्टी सेवन सेकेंड्स, वो काफ़ी ज़्यादा था। तो उसके हिसाब से मेरे को ऐसा लग रहा है कि थॉर जो है वो इतना पावरफुल नहीं है कि वो स्टेजेस क्लियर कर पाए। मैं मानता हूँ लेवल सेवेंटी में ट्रिक ट्राई किया था, अगर लेवल एटी होता तो जल्दी क्लियर कर देता, ये भी मैं मानता हूँ मानता हूँ। इसलिए मैंने बोला था कि डिस्पैच मिशन के लिए थॉर सही नहीं है, कम पावरफुल है। अगर लेवल एटी का रहा तो मैं गारंटी नहीं दे सकता, वो स्टेजेस शायद क्लियर कर ले, बट लेवल सेवेंटी के साथ में कम पावरफुल है, ये मैंने चीज़ बोला था और वही चीज़ हुई है। सिनिकल में सेम चीज़ वही चीज़ बोला कि सेवेंटी लेवल लेवल सेवेंटी के साथ में थोड़ा डिफिकल्टी हो रही है, लेकिन लेवल एटी रहता तो वो कुछ ही एक मिनट के अंदर डेढ़ मिनट के अंदर क्लियर कर लेता। अब जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, ये बाकी के स्टेजेस है, यहाँ पर डेमो दिखाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ, ट्राई करके देख लेते, क्लियर हो गया तो ठीक है, नहीं तो राम राम। ये स्टेजेस क्लियर करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है थॉर, जो काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहा है। ऊपर से मैंने ऑब्लिस का दे रखा है, कोई सिटी भी जजमेंट या रेज नहीं है मेरे पास में, ठीक है। एक पड़ा हुआ है लेकिन वो थॉर को नहीं दूंगा बिकॉज मेरे को डाउट है थॉर के काबिलियत पे, इसलिए मैं उसको नहीं देने वाला।
One minute forty one second से यहीं पे हो गए स्टेजेस क्लियर करते करते, जबकि आयरन मैन इससे ज़्यादा जल्दी क्लियर कर देता है। मानता हूँ कि आयरन मैन मेरा लेवल एट्टी है, इसलिए अभी उसके साथ में अगर मैं यहाँ पर मैं स्टेजेस क्लियर करूँगा तो जल्दी क्लियर करके दे देगा। और थॉर से लेवल सेवेंटी है तो ज़मीन आसमान का अंतर तो आएगा, पर थॉर के अंदर मैं अक्यूमुलेशन थोड़ा और ज़्यादा देते ना तो मैं इसको गारंटेड अभी लेवल एटी का कर देता बिना बिना सोचे समझे। बट यहाँ पर मैं इसके पावर लेवल को देखते ही मैं ऐसा डिसीजन ले रहा हूँ कि मेरे को नहीं करना चाहिए, थोड़ा वेट करना चाहिए, कुछ दिनों बाद करूँगा कोई दिक्कत नहीं जाएगा, कोई पहाड़ नहीं पड़ेगा, लेकिन मेरा मटीरियल भी वेस्ट होने से एक, एक तरीके से बच जाएगा अगर लेट करता हूँ तो। क्या ना सोचने समझने का टाइम मिल जाता है कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट वगैरह। मटीरियल बड़े महंगे मुश्किल से मिलते हैं और ऐसे महंगे ज़माने में मटीरियल बहुत संभाल के यूज़ करना चाहिए, चाहे पैसे हो चाहे तेल हो पेट्रोल हो या कोई और चीज़ हो, सोच समझ के यूज़ करो तो ज़्यादा बेटर है। थर्टी थ्री सेकंड्स तो यही हो गया। मैं बोल रहा था ये स्टेजेस क्लियर करना थॉर के बस की बात नहीं है। अब तुम बोलेंगे कि यहाँ पर मैं जो स्किल रोटेशन यूज़ कर रहा हूँ मैं गलत यूज़ कर रहा हूँ, तो मेरे पास ऑब्लिस्क लगा रखा है, ऑब्लिस्क के साथ में प्रॉक यूज़ करना इज़ टू मच डिफिकल्ट। ये देखो कभी भी एक्टिवेट हो गया, कभी भी डिक्रेस हो गया, और कभी भी बंद हो जाता है, कभी भी चालू हो जाता है। It's too much difficult bro. देखो दस सेकंड लेफ्ट है खाली, तो क्लियर कर सकता है बट इसको बहुत पावर लेवल की ज़रूरत है। बिना सीटीपी के इसको यूज़ करना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा जहाँ तक मेरे को लग रहा है। तो फ्री टू प्लेयर्स के हिसाब से या उनको ऑब्लिस्क यूज़ करने का रहा ऑब्लिस्क के साथ में, तो ऐसे कंडीशन में वो ऑब्लिस्क के साथ में डिस्पैच मिशन क्लियर नहीं कर सकते, जबकि आयरन मैन के साथ में वो लोग इजीली कर सकते हैं ऑब्लिस्क के साथ में भी। अगर सीटीपी नहीं रहा न्यू प्लेयर्स के पास में, समझो आयरन मैन को सीट देने के लिए सीटीपी नहीं है, एनर्जी नहीं है, डिस्ट्रक्शन नहीं है, रेज नहीं है, तो वहाँ पर मैं उस कंडीशन में आयरन मैन को ईजिली यूज़ कर सकते हैं। बट थॉर के कंडीशन में ऐसा नहीं है। थॉर के कंडीशन में अगर ऑब्लिस्क लगा के लेवल 80 करके वहाँ जाओगे तो हो सकता है कि स्टेजेस कर क्लियर करने में डिफिकल्टी हो, बट सिटी भी रहा तो ईजी पड़ेगा, तो ये बोल रहा था। पर आयरन मैन के कंडीशन में ये है कि इसको अगर मैं ऑब्लिस्क लगा भी, इसके इसके पहले मैंने ऑब्लिस्क लगा के टेस्ट किया, काफ़ी अच्छे तरीके से क्लियर कर रहे हैं, प्रॉक एक्टिवेशन सही है इसका, थोड़ा बहुत स्किल थ्री में एक्टिवेट हो जाता है कभी कभी, बट ठीक है। पर थॉर के कंडीशन में यूज़ करना आसान है, बट उसको एटलीस्ट डिस्पैच मिशन में अप्लाई करना थोड़ा डिफिकल्ट है। अभी जैसे मैंने देखा स्किल नंबर थ्री प्रेस कर रहा हूँ तो फाइव में लटक रहा है, फाइव कैंसिल नहीं हो रहा, फिर फोर कैंसिल नहीं हो रहा, फिर वो एक्टिवेट हो रहा है तो फिर डीएक्टिवेट नहीं होता, फिर वो मतलब बहुत झमेले, बहुत ज़्यादा झमेले, ठीक है, समझ रहे हो। तो इसलिए जो है डिस्पैच मिशन के लिए आयरन मैन ही सही रहे, थॉर अभी के लिए मैं बोल नहीं सकता।
लेवल एटी करने के बाद में शायद हो सकता है कि थॉर बहुत बढ़िया कर ले, लेकिन अभी के कंडीशन में थॉर लेवल सेवेंटी के साथ में उतना अच्छा क्लियर नहीं कर रहा। लेवल एटी के साथ में शायद कर ले, बट सेवेंटी लेवल में उतना अच्छा नहीं कर रहा, जिस वजह से मैं इसको थॉर को रिकमेंड नहीं कर सकता। आयरन मैन लेवल एटी है, वो पहले आया है, पहला ब्लास्ट टाइप का सबसे पहला टीयर फोर कैरेक्टर है, इसलिए उसको रिकमेंड करूँगा। और उसके पास में हल्क बस्टर की लीड भी है, जिस वजह से उसका एटी के काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है थॉर के मुकाबले में। थॉर का एटी के देखूंगा अभी नॉर्मल तुमको दिखाता हूँ फोर्टी वन थाउजेंड है, और यहाँ सेम चीज़ अगर आयरन मैन के साथ दिखा तो फिफ्टी फोर थाउजेंड है। तो ज़मीन आसमान का फ़र्क आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऊपर से बिल्ड भी अलग है, यहाँ पर मैं तीन तीन ब्लेसिंग शुरू डाल रखे हैं मैंने, ऊपर से दो एनर्जी अटैक के उरू। और थॉर के साथ में कंडीशन में मैंने कल ही दिखाया था, थॉर की कंडीशन में अलग है, दो ब्लेसिंग शुरू है और बाकी के नॉर्मल उरू है, तो उस वजह से थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट आएगा, ठीक है। ऊपर से यहाँ पर मैं लीड भी अलग है, तो थोड़ा बहुत डिफ्रेंशिएट आएगा, इसलिए मैंने बोला कि अलग अलग आएगा। लेवल एट्टी लेवल सेवेंटी परफॉर्मेंस अलग है। लेवल एट्टी के बाद में क्या हो रहेगा मुझे नहीं पता, मैं टेस्ट करके नहीं देखने वाला, मैं अपना मटेरियल नहीं फूकूंगा। मेरे को थॉर के अक्यूमुलेशन में थोड़ा और इंटरेस्ट चाहिए था और थोड़े अच्छे बोनस मिलते तो डेफिनेटली मैं लेवल एट्टी करके क्लियर कर लेता, बट उसके पावर लेवल उसके बाय डिफ़ॉल्ट यूनिफॉर्म में ही कम है, जिस वजह से मेरे को लेवल एट्टी करने में हिचकिचाहट हो रही है। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्लियर मत कर, मतलब कन्फ्यूजन क्रिएट मत करना, मतलब बोलने में दिक्कत हो रही है मेरे को, छाला है जिस वजह से मैं सही तरीके से नहीं बोल पा रहा हूँ, इसलिए थोड़ा बहुत वर्ड इधर उधर हो गए तो माफ़ कर देना।